दिनांग 3 फरवरी 2022 को सायंकाल लगबग 5 बचकर 20 बजे श्री असदुद्दिन ओवेसी सांसद लोकसबा किठोर मेरट उत्तरप्रदेश के जन्सम पर कारेकम करने के बाद दिल्ली लोट रहे थे जब उनका काफला छीजारसी टोल प्लाजा नेशनल हाइवे 9 धाना पिल्खुवा जन्पध हापूर उत्तरप्रदेश से गुजराह था दो अग्यात व्यक्तियों द्वारा उनके काफले पर गोलिया चलाईगी इस घटना में स्री ओवेसी सुरक्सित बज गए लेकिन उनके वाहन के निचले हिस्से में तीन गोलियों के निसान दिखाई दे उक्त घटना को तीन गवाहो द्वारा देखा भी गया इस संदर में एक प्रथम सुचना रिपोर्ट अपराद संक्या 45 बटा 22 अंतरकत धारा 307 भारतियत डंड सहिता और धारा 7 अपराधिक कानून संसोधन अधिनियम 1932 धाना पिलखुआ जन्पध हापुड में पंजिक्रूत किया गया और इसकी विवेचना की जा रही है श्री ओवेसी का जन्पध हापुड में पूर्व से कोई कारेक्रम नियत नहीं था और नहीं आवा गमन के बारे में कोई पूर्वसुतना जिल्ला नियतरन कक्स को भेजी गई था श्री ओवेसी गटना के प्रस्चात सुरक्सित दिल्ली वापिस पहुँच गए जन्पध के वरिष्ट अधिकारियों द्वारा गटना सल का निरिक्षन किया गया विवेचना के क्रम में स्थानिय पूलिस ने त्वरित कार्यवाही करते हुए दो अभियुक्तों को गिरपतार किया और उनसे दो अनधिकृत पिस्टल प्रत्येक से एक-एक और एक अल्टो कार की बरामत की गई है गटनास्तल और वहन का फोरेंसिक्स टीम द्वारा सुक्समत्या से जांच हो किया जा रहा है और साक्स एक अत्रित की जा रही है दोनों अभियुक्तों से उत्तरपदेश पुलिस द्वारा पुश्टाज की जा रही है जनपद में कानून और व्योस्ता की स्थिती नियंटर्ण में और सामान्य है कडि सतरता भी बरती जा रही है केंद्रिय गुरू मंत्राले द्वारा तुरंती राज्य सरकार से रिपोर्ट प्राप्ट की गई है पहले भी कई मौकों पर केंद्रिय सुरक्सा एजन्स्यों के खत्रे के आकलन के आधार पर श्री ओवेसी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए केंद्र सरकार ने निर्देश जारी किये हैं लेकिन श्री ओवेसी ध्वारा सुरक्षा लेने के लिए अनिच्छा के कारण दिल्ली पुलिस और तेलंगणा पुलिस उन्हें सुरक्षा देने का प्रयास सफल नहीं हो पाए स्री ओवेसी के खत्रे का पुनम मुल्यांकन कराय गाय है और खत्रे के आकलन के आधार पर उनका दिल्ली में बुलेट प्रूप कार के साथ अखिल भारतिय स्तर पर क्यांद्रे रिजव पुलिस बलकी जैड स्रेनी की सुरक्सा प्रदान गी गई है मेरा बक्तवे समाप तुहा मगर हमारे पास जो मौखी सुचना ए स्री ओवेसी के द्वारा पेजी गई उन्होंने अभी भी सुरक्सा लेने से इनकार किया है मैं सदन के माध्यम से स्री ओवेसी को विनंती करना चाहूंगा कि वो ततकाल सुरक्सा ले ले और हम सब की चिंता क समदान करे धन्यवाद माने डॉक्टर वी पिने